भारतीय संविधान का अनुच्छेद 23 और अनुच्छेद 24 शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रदान करता है और ये अनुच्छेद 23 के तहत, अनुच्छेद 23 ये कहता है कि मानव के मानव व्यापार और जबरन श्रम उसे निषेध किया गया है अनुच्छेद 23 के द्वारा। अनुच्छेद 23 में जो अधिकार दिया गया है वो maulik adhikar नागरिकों के साथ साथ जो गैर नागरिक हैं उनके लिए भी उपलब्ध है। और साथ ही साथ ध्यान देने वाली बात यह है कि अनुच्छेद 23 के द्वारा जो अधिकार दिया गया है, शोषण के विरुद्ध जो अधिकार दिया गया है, मानव व्यापार और जबरन श्रम का जो निषेध किया गया है, वो व्यक्तियों के साथ साथ राज्य के खिलाफ भी सुरक्षा प्रदान करता है। इसमें मानव व्यापार को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है, ख़त्म कर दिया गया है। साथ ही साथ मानव व्यापार के लिए महिलाओं को, पुरुषों को, बच्चों को एक सामान की तरह खरीदना बेचना पूरी तरह से निषेध किया गया है, बंद कर दिया है। साथ ही साथ महिलाओं और बच्चों का अनैतिक रूप से व्यापार करना और उनके अलावा इनसे अनैतिक रूप से कोई काम करवाना जिसमें वेश्यावृत्ति जैसे चीज़ें भी शामिल हैं, उनको ख़त्म कर दिया गया है। साथ ही साथ किसी को दास बनाने की जो प्रथा थी और किसी को दासी बनाने की जो प्रथा थी, उसे भी अनुच्छेद 23 के द्वारा ख़त्म कर दिया गया है। तो अनुच्छेद 23 मानव व्यापार को पूरी तरह से ख़त्म करता है और ये शोषण के विरुद्ध अधिकार के अंतर्गत शामिल है। साथ ही साथ अनुच्छेद 23 जबरन श्रम को भी ख़त्म करता है, उसे ख़त्म करता है। इसके लिए जबरन श्रम के लिए एक शब्द का प्रयोग किया जाता है, बेगार। और बेगार शब्द का मतलब ये होता है कि बिना किसी पारिश्रमिक के, बिना किसी वेतन के जब कोई व्यक्ति किसी से काम कराता है तो उसे हम बेगार कहते हैं, या ज़बरदस्ती कोई काम कराता है तो उसे हम जबरन श्रम कहते हैं। और ऐसा जबरन श्रम या बेगार अनुच्छेद 23 के तहत ख़त्म कर दिया गया है। और शोषण के विरुद्ध अधिकार में अनुच्छेद 23 ने ये दो चीज़ें की हैं कि मानव के व्यापार और जबरन श्रम यानी बेगार को पूरी तरह से ख़त्म कर दिया है। लेकिन अनुच्छेद 23 में जो उपबंध दिए गए हैं, अनुच्छेद 23 में जो शोषण के विरुद्ध अधिकार दिया गया है, उसमें कुछ अपवाद भी हैं। अगर राज्य को ऐसी अनुमति, राज्य अनुमति देता है, राज्य इस तरह की कोई परमिशन ग्रांट करता है कि सार्वजनिक उद्देश्य के लिए कोई अनिवार्य सेवा है, जैसे सैनिक सेवा होती है या समाज सेवा है, वो ज़बरदस्ती अपने नागरिकों से करा सकते हैं। यानी नागरिकों के लिए इस प्रकार की सैनिक सेवा या सामाजिक जो सेवा है वो कराने के लिए इस तरह का कोई ऑर्डर पास कर सकता है कि नागरिकों को कुछ टाइम के लिए, कुछ समय के लिए सैनिक सेवा करनी ही होगी। इसके अतिरिक्त ध्यान देने वाली बात यह है कि अनुच्छेद 23 में जब नागरिकों पर राज्य इस तरह का कोई अनिवार्य सेवा की शर्त लगाता है तो ऐसे में राज्य धर्म या जाति या वर्ग या अन्य किसी आधार पर कोई भेदभाव नहीं कर सकता है। इसके अलावा शोषण के विरुद्ध अधिकार अनुच्छेद 24 में शामिल है। 24 में देखिए क्या शामिल है। 14 वर्ष से कम आयु वाले जो बच्चे हैं उनको कारखानों या अन्य जो जोखिम भरे काम हैं उनमें नियुक्त नहीं किया जा सकता, उनमें काम नहीं कराया जा सकता। यानी 14 वर्ष से जो कम आयु के बच्चे हैं उन बच्चों को किसी भी जोखिम भरे काम में, जोखिम भरी फैक्ट्री में, जोखिम भरे कारखाने में, बीड़ी सिगरेट के जो कारखाने होते हैं या ऐसे कारखाने जहाँ विस्फोटक पदार्थों का निर्माण किया जाता है, वहाँ 14 वर्ष से कम के बच्चों को कार्य करने के लिए नहीं रखा जा सकता है। तो ये अनुच्छेद 24 में प्रावधान किया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि 14 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं उन्हें जोखिम भरे कार्यों में नियुक्त नहीं किया जाएगा, नहीं लगाया जाएगा। और अनुच्छेद चौदह चौबीस के इस प्रावधान को थोड़ा सा आगे बढ़ाने के लिए और बच्चों के संरक्षण के लिए सन 2005 में एक बालक अधिकार संरक्षण आयोग, बाल अधिकार जो आयोग था, संरक्षण आयोग था, एक अधिनियम के तहत निर्मित किया गया। इसमें राष्ट्रीय स्तर पर और राज्य स्तर पर आयोगों की स्थापना की गई और ये स्थापना इसलिए की गई थी ताकि जो बच्चों के खिलाफ अपराध होते हैं उन अपराधों या बच्चों के जो अधिकारों का उल्लंघन होता है तो उन अधिकारों की उल्लंघनता की स्थिति में बहुत जल्दी शीघ्रता से किसी प्रकार के निर्णय पर पहुँच सकें और जो दोषी हैं उन्हें सज़ा दी जा सके। साथ ही साथ बच्चों के उन मौलिक अधिकारों या जो अधिकार का हनन हुआ है उसे दोबारा रीइंस्टेट कराया जा सके, उस अधिकार को दोबारा से बच्चों को प्रदान कराया जा सके। तो ये दो अनुच्छेद, अनुच्छेद 23 और अनुच्छेद 24 भारतीय संविधान के ऐसे अनुच्छेद हैं जो शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रदान करता है, जिसमें अनुच्छेद 23 के अंतर्गत मानव व्यापार और जबरन जो श्रम कराया जाता है, बेगार कराई जाती है, उसे ख़त्म कर दिया गया है। अनुच्छेद 24 के द्वारा ये प्रावधान किया गया है कि 14 साल से जो कम आयु के बच्चे हैं, उन्हें किसी भी ऐसे फैक्ट्री में, ऐसे कारखाने में काम करने के लिए नहीं लगाया जाएगा जो बहुत जोखिम भरा हुआ है। तो ये दो अनुच्छेदों के द्वारा शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रदान किया गया है।